नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह, मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. आज का दिन नया सवेरा नई शुरुआत, बताएंगे आपको पूरे दिन का हाल। भाई दूज स्पेशल आज कुछ खास बहनों के लिए हम बताएंगे, जिससे उनके भाइयों के अल्प आयु संकट से उनको मुक्ति मिले। एक दिन बहनों के नाम इस प्रकार से रक्षाबंधन के बाद यम द्वितीया के नाम से प्रसिद्ध तिथि कार्तिक शुक्ल द्वितीया, जो यमराज ने वरदान दिया यमुना को, भाई के तिलक के साथ पूर्णतया अभयदान मिलता है। तो एक विशेष ओकेजन है, एक विशेष पर्व है, एक विशेष त्योहार है, एक विशेष उपलब्धि है, एक विशेष उन्नति है, एक विशिष्ट भाव है यम द्वितीया। सभी बहनों को सादर वंदन, सादर प्रणाम आपके इस एस्ट्रो फ्रेंड की तरफ से। आप सबके भाइयों को परमात्मा दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति दे। यहां पर एक छोटी सी बात आप लोगों से हम कहेंगे जो कि बेहद अनिवार्य बात है। बहुत सारे भाई, बहुत सारी बहनें एक दूसरे से मुंह फुला के बैठे होंगे। कैसे? इस टाइप से <laughs> बैठे होंगे ना। आज आप कदम बढ़ा दीजिए, बस आपका कदम बढ़ाना निस्संदेह आपके लिए एक लेबल दे देगा और आप देखेंगी या देखेंगे कि सामने वाला कितना आह्लादित हुआ। संभव है कि वो आपका बहुत वेट कर रहा हो, संभव है कि वो आपके लिए बहुत कुछ खोल के बैठा हो, लेकिन शुरुआत न कर रहा हो। तो एक शुरुआत आप अगर करते हैं तो निश्चित रूप से आप बड़े बनेंगे। कोई छोटा बड़ा नहीं होता अवस्था के हिसाब से। मूल होता है कि आपका भाव कितना पवित्र है, कितना छोटा है, कितना बड़ा है। तो आज एक सकारात्मक कदम निर्मल जल बनते हुए मन के सारे मलाल, दोष, विकार निकाल कर कदम बढ़ा दीजिएगा। बस मेरी यही आप लोगों से प्रार्थना है। और उन पतियों के लिए मैं सख्त रूप से हिदायत देता हूं जो अपनी पत्नियों को उनके भाइयों से अपने ईगो के चलते दूर करके बैठते हैं। हिदायत क्या है? छोड़िए आज आप भी किसी के भाई हैं, नहीं भी होंगे, मान लीजिए कोई बहन युक्त नहीं है, किसी की बहनें नहीं हैं, लकली अनलकली कुछ भी कहिए, लेकिन अगर आपकी पत्नी किसी की बहन है तो ध्यान दीजिएगा। चलिए, ये तो एक सामान्य व्यवहारिक बात हो गई। तो भाई दूज स्पेशल आज कुछ हम आपको बताएंगे हर बहन के लिए, हर प्रभाव के लिए, हर शुभता के लिए। भाई दूज स्पेशल आज एक खास उपाय हम बताने वाले हैं, आप लोगों तक पहुंचाने वाले हैं। थोड़ा इंतज़ार करिएगा। पंचांग बात करते हैं। कार्तिक शुक्ल द्वितीया, तुला राशि में चंद्रमा आज शाम पाँच बज के पैंतीस मिनट तक, इसके बाद वृश्चिक राशि में प्रवेश, नक्षत्र विशाखा रहेगा। बृहस्पति का नक्षत्र, योग आयुष्मान, तदनुसार दिनांक 29 अक्टूबर दिन मंगलवार। राहु काल दोपहर तीन बजे से चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। राहु काल में नए और शुभ काम नहीं किए जाते। गुलिक काल दोपहर बारह बजे से एक बजकर तीस मिनट तक, जो चाहें कर सकते हैं। काम बन जाते हैं, शुभता जरूर प्राप्त होती है। भविष्यफल की बात करते हैं। मेष राशि वालों के लिए आज मंगलवार 29 अक्टूबर बहुत मेहनत से पढ़ाई करनी होगी। शिक्षा में मन कम लगेगा। आज मन थोड़ा सा बेचैन रहेगा, आंतरिक रूप से कुछ परेशान हो सकते हैं। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, व्यापारिक घाटे की भरपाई कर लेंगे। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए वाहन का सुख मिलेगा, नौकरी में प्रमोशन के चांसेस हैं, बॉस प्रसन्न रहेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं, आज इधर उधर करना भारी पड़ेगा, बॉस एकदम से फायर होंगे। कुछ स्थितियां आपके लिए आज बहुत नकारात्मक रहेंगी। आज प्राइवेट सेक्टर, गवर्नमेंट सेक्टर दोनों को अपने आप पर नियंत्रण रखना होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच रिश्ते में आई तलखी दूर होगी, एक दूसरे का साथ रहेगा, सानिध्य रहेगा, पति पत्नी एक दूसरे को पसंद करने लगेंगे। आज यह एक आश्चर्य का विषय होगा। लव लाइफ में थोड़ी सी रुकावट है, लव लाइफ में बाधा दिखाई देती है। आज हो सकता है कि प्रेमिका, मेष राशि की जो प्रेमिका है वो ज़्यादा वायलेंट नज़र आए, आक्रामक नज़र आए, ज़बरदस्ती का, मतलब ओढ़ पेड़ नहीं है, लेकिन बस केवल क्या उपाय करना है बताएंगे। स्वास्थ्य जानते हैं पहले। आज माइग्रेन की समस्या रहेगी, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। आज हाथ और पाँव में अनावश्यक दर्द रहेगा। उपाय क्या करना है, बहुत छोटा सा प्रयोग हम बताते हैं आज।
ओम ह्रीं दुम दुर्गायै नमः। माँ दुर्गा का मंत्र का जाप करें आज। क्या नहीं करना है आज, किसी भी बड़े से उलझना नहीं है। नीला रंग शुभ है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मन आपका बहुत प्रसन्न रहेगा आज। वृषभ राशि, खूब मन लगाकर पढ़ेंगे, शिक्षा में आई बाधाएं दूर होंगी, शिक्षा क्षेत्र में एक दूसरे का साथ रहेगा। आज हो सकता है कि पढ़ाई के लिए ऊंचाई छूने जाएं आप। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में आई बाधाएं दूर हो जाएंगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। आज प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए मुश्किल भरा दौर खत्म होगा, नई नौकरी की संभावनाएं बन रही हैं। कोई अच्छी सी मेल आपको खुश कर जाएगी। आज गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए वाहन का सुख मिलेगा। हो सकता है जमीन जायदाद में भी आप निवेश कर सकें। आज प्राइवेट सेक्टर, गवर्नमेंट सेक्टर और दाम्पत्य जीवन की चर्चा करेंगे तो दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी एक दूसरे के साथ वक्त बिताएंगे तो तमाम विकार दूर हो जाएंगे, मानसिक रूप से प्रसन्न रहेंगे, घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। दाम्पत्य जीवन के बाद लव लाइफ की चर्चा। आज प्रेमी प्रेमिका एक दूसरे में डूबे नजर आएंगे। हो सकता है कहीं घूमने टहलने जाएं और कुछ आपके लिए बड़ा होने के संकेत मिल जाएं। क्या उपाय करना है आज वृषभ राशि वालों को? पहले स्वास्थ्य बता देते हैं। एड़ियों में समस्या रहेगी, पेट की दिक्कत रहेगी। आज लूज मोशन हो सकता है, थोड़ी सी समस्या आंखों की भी संभव है। प्रयोग के तौर पर वृषभ राशि वालों को आज किसी जरूरतमंद को हरी सब्जी का दान करना होगा। क्या नहीं करना आज? अगर आपकी राशि वृषभ है तो आज किसी पे अनावश्यक शक नहीं करना है। बादामी रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मिथुन राशि, बहुत शुभ संकेत दिखाई देता है, मन प्रसन्न रहेगा, चिंताओं से बाहर निकलेंगे, धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। मिथुन राशि, आज का दिन आपके लिए सौगात ले आएगा। बिजनेस में उन्नति के संकेत हैं, रुके धन की प्राप्ति होगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए मुश्किलें हैं। हो सकता है कि प्राइवेट सेक्टर में नौकरी पर आंच आ जाए, बॉस के साथ फायर हो जाएंगे, एकदम से चीख पड़ेंगे। आज गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति बहुत अच्छी है, सरकारी नौकरी में आई बाधाएं दूर होंगी। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ बड़ी ऊंचाई छूने जा रहे हैं आप।
मिथुन राशि, स्वास्थ्य के मामले में आज थोड़ा सा ध्यान देना होगा। पति पत्नी दोनों को एक दूसरे के प्रति सद्भाव रखना होगा। पति के साथ रिश्ता आज थोड़ा सा तल्ख रहेगा। मिथुन राशि वाली महिलाओं को आज दबना पड़ेगा, किसी बात पर आपकी गलती पकड़ी जाएगी। मिथुन राशि, आज लव लाइफ की स्थिति बिल्कुल ठीक है, कहीं से चिंता की आवश्यकता नहीं है। शादी की चर्चा कर सकते हैं, कोई बहन जैसी या कोई भाई जैसा विशेष मदद करेगा। आज स्वास्थ्य के मसले पर बुखार की समस्या परेशान कर रही है। खांसी और जुकाम भी आज हिला सकता है। प्रयोग क्या करना चाहिए? आज छोटा सा एक दूर्वा का टुकड़ा खा लीजिएगा, दूब घास। क्या नहीं करना है, फालतू में किसी का टेंशन मत लीजिएगा, फालतू में किसी का टेंशन मत लीजिएगा। मिथुन राशि वालों के लिए आज इधर की उधर करना भारी पड़ेगा, लेकिन लाभ के अवसर बनेंगे। शांति मिलेगी आज। स्वास्थ्य पर बहुत सजग रहिएगा। लेकिन ग्रे कलर शुभ, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ रहेगा। आज कर्क राशि वालों को क्या विशेष करना है? शिक्षा में लाभ के अवसर बनेंगे। आज कुछ विशेष उपलब्धियां अर्जित कर सकते हैं। इंटरव्यू में सफलता मिलेगी। व्यापार अच्छा चलेगा। वाहन का सुख मिलेगा। इधर उधर से कुछ दिक्कत पैदा करने की कोशिश की जाएगी, लेकिन होगा कुछ नहीं। आज प्राइवेट सेक्टर वालों को वाहन का सुख मिलेगा। कर्क राशि वालों के लिए समस्याओं से बाहर निकलेंगे। धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। कोई पुराना मित्र आपके आज काम आएगा। आज कोई झांक रहा था, अदृश्य शक्ति, <laughs> डरिएगा मत, मजाक कर रहे हैं। कर्क राशि वालों के लिए आज गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन के चांसेस, दोपहर के बाद कोई स्थानांतरण के भी संकेत दिखाई देते हैं। उपाय क्या करना चाहिए? अगर आपकी राशि कर्क है तो बहुत सावधानी पूर्वक बताऊंगा अभी क्या उपाय करना है। अगर कहीं से दिक्कत आ रही है, दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे का साथ बना रहेगा। कोई पुरानी समस्या का समाधान निकलेगा। दोस्त मददगार साबित होंगे। लव लाइफ में आज नया प्रपोजल मिल सकता है। झंझट में पड़ सकते हैं। कुछ विशेष समस्याएं उलझाएंगी आपको, बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। आज स्वास्थ्य के मामले में बैक की समस्या और हार्ट की दिक्कत रहेगी। उपाय के तौर पर अगर आप कर्क राशि के हैं, दोनों हाथों को जोड़ें, भगवान श्री गणेश का ध्यान करें और एक लौंग एक दूर्वा उन्हें आप अर्पित कर दें। क्या नहीं करना है आज? आज लाल रंग अवॉइड करना है। नीला रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। सिंह राशि, मन बिल्कुल प्रसन्न रहेगा, आई बाधाएं दूर हो जाएंगी, पढ़ाई में मन लगेगा, इधर उधर थोड़ा सा चंचलता परेशान कर सकती है। वैसे शिक्षा के लिए दिन अच्छा है। व्यापार के मामले में आज सिंह राशि वालों को थोड़ा सा घाटा उठाना पड़ सकता है। कोई पुराना कॉन्ट्रैक्ट आज कैंसिल हो सकता है। आज कोई दोस्त चीट करेगा। दिनांक 29 अक्टूबर सिंह राशि, प्राइवेट सेक्टर बॉस किसी मामले में उलझाएंगे आपको। गवर्नमेंट सेक्टर प्रमोट हो जाएंगे। दाम्पत्य जीवन समस्या में थोड़ा सा पड़ रहा है आज। स्वास्थ्य को लेकर के परेशानी हो सकती है। अचानक किसी बड़ी संकट के संकेत भी दिखाई देते हैं। सिंह राशि वालों के लिए प्रयोग की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। आज घुटने की तकलीफ, कंधों में समस्या और कुछ बड़ी समस्याएं भी आ सकती हैं। उपाय क्या करना चाहिए सिंह राशि वालों के लिए? आज प्रयोग के तौर पर किसी छोटे बच्चे को कच्चा दूध या खाने की कोई मिष्ठान वाली चीज़, मिठाई वाली चीज़ दे सकते हैं, चॉकलेट टॉफ़ी भी दे सकते हैं। क्या नहीं करना है? ज़्यादा क्रोध में फैसला नहीं लेना आज। हरा रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, परिस्थितियां बहुत पक्ष में रहेंगी, पढ़ाई में खूब मन लगेगा, शिक्षा क्षेत्र में आ रही बाधाओं से बाहर निकलेंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से शुभ रहेगा, बिजनेस में कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं रहेगी, व्यापार में हो रहा घाटा कम होगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए वाहन का सुख मिलेगा, शादी की चर्चा फाइनल हो सकती है, नौकरी में इंटरव्यू आदि में सफलता मिलेगी। आज गवर्नमेंट सेक्टर वालों को दिक्कत हो सकती है, समस्याएं अचानक से बढ़ सकती हैं, सरकारी नौकरी में चोट चपेट की संभावना है। आज दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी किसी बात पर नाराजगी समाप्त करेंगे, संतान का सुख मिलेगा। लव लाइफ में आज शादी की चर्चा फाइनल हो सकती है, आज लड़की देखने में पसंद आ जाएगी। व्यापार खास तौर पे जो करते हैं उनके लिए तो शादी और प्यार आज ज़बरदस्त रहेगा।
व्यापारियों के लिए। कन्या राशि दिनांक 29 अक्टूबर दिन मंगलवार। स्वास्थ्य के मसले पर आज नेक प्रॉब्लम, गर्दन में समस्या हो सकती है। सर में आज दर्द और भारीपन की शिकायत करेंगे। उपाय क्या करना चाहिए आज? कन्या राशि वालों को कहीं दाल का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना आज? आज अपने इरादे किसी से बताने नहीं है। सफ़ेद रंग शुभ है। इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, पढ़ाई में आज वीर दिखाई देंगे आप, दोस्तों पर रुआब रहेगा, टीचर्स खुश रहेंगे। व्यापार शुभ है, रुके धन की प्राप्ति होगी, साझे में आई दिक्कत दूर होगी। आज प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए गाड़ी का लाभ मिलेगा, वाहन बदला जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर में कहीं नई जगह पे अप्लाई मत करिएगा आज। गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति अच्छी नहीं है। आज सरकारी नौकरी में पता नहीं कहाँ से शिकायत आ जाएगी, कोई गुप्त शत्रु आपको परेशान कर सकता है। थोड़ा बहुत लेन देन में भी दिक्कत आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ रिश्ते में आई तल्खी दूर हो जाएगी। पति पत्नी एक दूसरे को आज समर्पित रहेंगे, पति पत्नी के बीच शुभता बढ़ेगी। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन लव लाइफ में महामंगलकारी है। लव लाइफ में कोई ऐसी समस्या नहीं रहेगी जो आपको परेशान करे। आज स्वास्थ्य के मामले में तुला राशि वालों को दांतों की समस्या, माइग्रेन की दिक्कत, न्यूरो प्रॉब्लम वालों के लिए आज न्यूरो प्रॉब्लम हो सकती है। तुला राशि, उपाय क्या करना चाहिए? अगर आपकी राशि तुला है, प्रयोग के तौर पर आज मां दुर्गा को प्रणाम करके अलता उनको चढ़ाइएगा। क्या नहीं करना है आज तुला राशि वालों के लिए? अपनी उलझने किसी को सुलझाने के लिए नहीं देना है। लाल रंग शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, आई बाधाओं से बाहर निकलेंगे, मन आपका प्रसन्न रहेगा। धन की स्थिति बहुत अच्छी है, धन की चिंता मत करिएगा, पढ़ाई में मन लगेगा। व्यापार बेहतरीन रहेगा, बिजनेस में कोई विशेष दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक घाटे की भरपाई होगी, कोई बड़ा वर्क ऑर्डर मिल सकता है। आज प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए लाभ के अवसर बनेंगे। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ी उपलब्धियां मिल सकती हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में चिंता मत करिएगा।
प्रमोशन आज लगभग 90% तय है और मनचाहे स्थानांतरण के लिए पैरवी भी करेंगे तो सुनवाई हो जाएगी। सरकारी मशीनरी में रुके काम आपके बन जाएंगे। कोर्ट कचहरी में भी जीत मिलेगी। आज दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा नरमी रहेगी। पुराने विवादों से पूरी तरह से मुक्ति की संभावना है। बड़ी उपलब्धियां अपने आप मिल रही हैं। आज प्राइवेट सेक्टर, गवर्नमेंट सेक्टर दाम्पत्य जीवन बैलेंस करने में आसानी होगी। दोपहर के बाद कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। आज का दिन आप सबके लिए स्वास्थ्य के मामले में ऐतिहासिक है। बहुत बड़ी बड़ी बीमारियों से मुक्ति मिलेगी। खासतौर पे लड़कियों के लिए, जो लड़कियां हैं वृश्चिक राशि की, उनके स्वास्थ्य में बहुत तेज़ी से सुधार होगा। ऑपरेशन सक्सेसफुल सक्सेसफुल होगा। पुत्री रत्न की प्राप्ति होगी। जय हो देवी मैया की। आज प्रयोग क्या करना चाहिए? आज के दिन छोटी गुड़िया को किसी कुछ खाने पीने की वस्तु उपहार स्वरूप दीजिएगा। वृश्चिक राशि क्या नहीं करना है? आज दूसरे के घर भोजन नहीं करना। बादामी रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनु राशि, आप पर एक सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, लाभ के अवसर बनेंगे। पढ़ाई खूब मन लगाकर करेंगे। व्यापार में घाटे से बाहर निकलेंगे। नया वर्क ऑर्डर मिलेगा। फिल्मी दुनिया से जुड़े लोगों को विशेष लाभ मिलेगा। आज धनु राशि वालों के लिए प्राइवेट सेक्टर में दिक्कत आएगी। बॉस अचानक से परेशान कर सकता है, आप पर गाज गिर सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर में लाभ के अवसर बनेंगे। वाहन और भवन का सुख मिलेगा। आउट ऑफ टर्न प्रमोशन के चांसेज हैं। आज धनु राशि वालों के लिए दाम्पत्य जीवन में बैलेंस रहेगा। कहीं टहलने घूमने का कार्यक्रम पति पत्नी मिलकर बना सकते हैं। धनु राशि के पुरुषों के लिए आज दिन बहुत ऐतिहासिक है। लव लाइफ में तो आज लड़कियां बाजी मार रही। धनु राशि की लड़कियों को विशेष लाभ मिलेगा। प्रेमी सदैव नतमस्तक रहेगा। धनु राशि, आपका मन किसी भी बड़ी चंचलता से बाहर निकलेगा। लव लाइफ स्मूथ है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम होगी, हार्ट की दिक्कत हो सकती है। आज लूज मोशंस वगैरह की शिकायत रहेगी, डाइजेशन प्रॉब्लम होगा। धनु राशि वालों के लिए उपाय क्या करना है? आज धनु राशि वालों को भगवान शिव का ध्यान करना है। शिवलिंग पर कच्चा दूध अर्पित करें। क्या नहीं करना है धनु राशि वालों को आज?
ज़्यादा किसी के सामने बढ़ा चढ़ा के खुद को पेश नहीं करना। भूरा रंग शुभ है, पचपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, माँ दुर्गा का प्रभाव आप पर रहेगा। आज खूब मन लगाकर पढ़ेंगे। शिक्षा क्षेत्र में लाभ के अवसर बनेंगे। पढ़ाई में आई बाधाएं दूर होंगी। शिक्षा महाशुभ रहेगी। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस की दिक्कत नहीं रहेगी। बिजनेस पूरी तरह से ऊंचाई छुएंगे आप। व्यापार में कुछ बड़ी उपलब्धि मिल सकती है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए नौकरी में दिक्कत आएगी आज, बॉस नाराजगी जताएगा। आज किसी के षड्यंत्र के शिकार होंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में दिक्कत नहीं आएगी। आज धन का लाभ होगा। आउट ऑफ टर्न प्रमोशन के चांसेस हैं। बॉस प्रसन्न रहेंगे। दाम्पत्य जीवन लाभ के अवसर पैदा करेगा। आज पति पत्नी एक दूसरे के साथ पूरक बन के रहेंगे। पत्नी स्टैंड करेगी आपके लिए। आज दाम्पत्य जीवन के बाद लव लाइफ थोड़ा सा प्रभावित हो सकता है। किसी पुरानी बात को लेकर के एक दूसरे में आरोप प्रत्यारोप का दौर चल सकता है। लव लाइफ में आज समस्या रहेगी। आज का दिन स्वास्थ्य के मामले में स्किन की प्रॉब्लम परेशान करेगी। हो सकता है कि आप अपनी लापरवाही से हेल्थ के साथ कंप्रोमाइज करें। मकर राशि, उपाय क्या करना चाहिए? आज के दिन कहीं जरूरतमंद को कुछ दवा आदि दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज किसी को उधार नहीं देना है। नारंगी रंग शुभ है। आज तिरसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। kumb राशि, शिक्षा में पूरी तरह से उन्नति हो रही है। पढ़ाई आज बिल्कुल समर्पित होकर करेंगे। एग्जाम आदि बिल्कुल अच्छा रिजल्ट आएगा। आज खूब मन लग रहा है। kumb राशि के लिए व्यापार में आज घाटा हो सकता है। व्यापारिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। बिजनेस में कुछ बड़ी प्रॉब्लम आज आ सकती है। आज व्यापार के योग प्रभावित करेंगे। प्राइवेट सेक्टर में समय अनुकूल रहेगा। वाहन का सुख मिलेगा। जमीन आदि में निवेश कर सकते हैं। मकान का सपना आज पूरा होने जा रहा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए बधाइयाँ। गवर्नमेंट सेक्टर में दिक्कत है आज। नौकरी पर ही आंच आ रही है, जैसे किसी ने नजर लगा दिया हो। धन का लेन देन भी फंसा सकता है। आज दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी दकान कोने बात पे आज आनंदित रहेगी। कुछ है उसके मन में जो जल्दी ही रिवील होगा। पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत अच्छा रहेगा। मानसिक प्रसन्नता रहेगी। मन बहुत खुश और खुशहाल रहेगा।
मन से थोड़े बहुत आप मजबूत भी नजर आएंगे और यही आपके उत्तम स्वास्थ्य की निशानी बनेगी। बाकी तो हर क्षेत्र के लिए सब कुछ बेहद सकारात्मक है। kumb राशि, उपाय क्या करना चाहिए जानना है। आज के दिन किसी जरूरतमंद को कुछ धन दीजिएगा। क्या नहीं करना है, आज किसी के साथ इमोशनली बहुत ज़्यादा कनेक्ट नहीं करना है। पीला रंग शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मीन राशि, मन प्रसन्नता से परिपूर्ण होकर के आज खूब मन लगाकर शिक्षा करेंगे आप। जब मन प्रसन्न है तो शिक्षा तो अच्छी चलनी ही चलनी है। व्यापार अच्छा रहेगा, बिजनेस में किसी तरह की विशेष दिक्कत नहीं आएगी। हाँ, प्राइवेट सेक्टर के लिए थोड़ी सी समस्या है। प्राइवेट सेक्टर में कोई स्थिति आपके लिए बिल्कुल आग की सड़क तैयार कर रही है, समझ लीजिए, इस तरह से कठिन। तो आज बहुत संभल संभल कर कदम बढ़ाना है। गवर्नमेंट सेक्टर लाभ के अवसर पैदा करेगा। आज गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, अपितु आज कुछ विशेष उपलब्धियां अर्जित करेंगे। आज दाम्पत्य जीवन थोड़ा सा दिक्कत करेगा, पत्नी किसी बात पर आज बिल्कुल नागवार उसका व्यवहार गुजरेगा आपके ऊपर। हाँ, इतना जरूर है कि साथ बना रहेगा, बड़ी बात है। लव लाइफ की स्थिति, आज शादी की चर्चा की जा सकती है। संभल करके दोनों एक दूसरे के साथ रिश्ते को आगे बढ़ाएंगे, जो कि बहुत सकारात्मक रहेगा, शुभ रहेगा। हाँ, इतना जरूर है कि आज स्वास्थ्य को लेकर के लापरवाही भारी पड़ेगी। हेल्थ में कुछ मेजर प्रॉब्लम आ सकती है, स्वास्थ्य को लेकर के बहुत सावधान रहिएगा। और उपाय क्या करना है, अगर आपकी राशि मीन है तो आज का दिन बेहतर करने के लिए पहले स्वास्थ्य, दवाओं से बिल्कुल समझौता मत करिएगा, मानसिक चिंता कम लीजिएगा, तब स्वस्थ रहेंगे। उपाय के तौर पर आज के दिन गौ माता को कुछ खिलाएं आप, साग सब्जी। क्या नहीं करना है, आज ब्लैक कलर नहीं पहनना है, बादामी रंग शुभ है। चौहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। बताइए, गजब गजब है। थोड़ी देर में बताएंगे भाई दूज स्पेशल एक उपाय, लेकिन पहले भाग्याक्षर जाने और उससे पहले एक जानकारी देते हैं कि बहुत जल्द हम per day daily live show करने जा रहे हैं। लाइव डेली कम्युनिटी में हमने डाल दिया था तो लोगों ने उस पर वोट किया है और रात का समय फाइनल है, दस से ग्यारह या ग्यारह से बारह यही टाइम रहेगा।
इंतज़ार करिएगा, या 9 से 10 भी हो सकता है, मतलब रात का ही रहेगा, 9 के बाद रखेंगे, 10 से 11, 10 से 11 लगभग 90% फाइनल मान के चलिएगा। कम्युनिटी में हम फिर उसको शेयर करेंगे जल्दी ही, फाइनल करके कब से लेंगे, कैसे लेंगे, कोशिश करेंगे फ़ोन लेने की। 9, 10, 11 तारीख को नवंबर में कलकत्ता में मुलाकात करने के लिए नंबर चल रहा है। जल्दी से जानते हैं मेष से लेकर मीन तक का आज का राशिफल, माफ़ कीजिएगा भाग्य अक्षर। मेष च अक्षर वृषभ छोटाऊ, मिथुन घ अक्षर, कर्क जा, सिंह छ अक्षर, कन्या ट, तुला झ अक्षर, वृश्चिक ड, धनु ख अक्षर, मकर छोटी ई, kumb द अक्षर, मीन ल। ये आपके अपने भाग्याक्षर हैं। सक्सेस की में दाहिने हाथ के अंगूठे से सीधे हाथ के अंगूठे से सीधे पांव का अंगूठा स्पर्श करके ओम शंग बोलना है। बस करिएगा, लाभ 100% होगा, 100% होगा। जल्दी से जानते हैं आज का भाई दूज स्पेशल प्रयोग। भाई मंगल के साथ कनेक्टेड होता है, मंगल भाई का कारक होता है। एक छोटा सा ईंट का टुकड़ा लीजिए, किसी पत्थर पर गंगा जल से घिसिए, ईंट, ईंटा छोटा सा टुकड़ा सड़क पे मिल जाएगा, पार्कों में मिल जाएगा। गंगा जल से पत्थर पहले धुल लीजिएगा, गंगा जल से पत्थर पे घिसना है। और जो टीका बनाए भाई के लिए, उस टीके में रोली के साथ ये मिला दीजिएगा, हल्दी के साथ ये मिला दीजिएगा। बस करिए और मज़ा देखिए। बस मेरा शोध है, आनंद आएगा, भाई के साथ रिश्ते में प्रगाढ़ता आएगी। एक अलग से भी कार्यक्रम मैं भाई दूज स्पेशल कर रहा हूँ, जरूर देख लीजिएगा। Have a nice day, take care, Shri Radhe.